कटहल की गीली सब्ज़ी तो आपने बहुत बार बनाई होगी और खाई होगी। इनफैक्ट मैंने भी दो तीन रेसिपी आप लोगों के साथ शेयर की हुई है। आज मैं आप लोगों के साथ कटहल की एक सूखी सब्ज़ी की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ, जो कि मेरी मम्मी की one of the best recipe है। मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है, मतलब सुबह शाम दिन रात तीसों दिन मिले मैं खा लूँगी, मुझे इतनी ज़्यादा पसंद आती है। तो ये अभी की वीडियो नहीं है, कुछ टाइम हो गया है इसको, मतलब जब मैंने कटहल कोफ्ता की रेसिपी आप लोगों के साथ शेयर की हुई थी ना, ये उसके दूसरे दिन की ही रेसिपी है, जो कि मैंने बनाया था आधे कटहल का कोफ्ता और आधे कटहल की मैं यहाँ पर सूखी सब्ज़ी बनाने वाली हूँ। तो कटहल को तो मैंने बहुत बार बताया है कि कैसे काटना है। आप हाथों में तेल लगा करके काटे तो इसका जो गम है ना, मतलब इसमें जो चीट होती है ना काफ़ी सारी ग्लू, वो बिल्कुल भी चिपकेगी नहीं। तो मैंने यहाँ पर पहले कटहल को छील लिया है और बीच वाले पार्ट को हम हटा देंगे, उसके बाद हम इसके छोटे-छोटे टुकड़े कर लेंगे। तो लास्ट वाले वीडियो में बहुत सारे लोग बोल रहे थे ना कि मतलब कि कटहल के बीच में जो उसके बीज होते हैं ना, उसमें कड़े-कड़े छिलके होते हैं। तो ये कटहल बिल्कुल भी सॉफ्ट थी, मतलब ना बहुत ज़्यादा बड़ी थी ना बहुत ज़्यादा छोटी थी। तो इसमें जो छिलका था ना बहुत ही सॉफ्ट था, तो इसे निकालने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं पड़ी। तो मैंने यहाँ पर कुकर में डाल दिया कटहल, पानी डाला है दो कप के करीब, मतलब जितना कटहल डूब जाए उतना, और साथ ही एक चम्मच के करीब नमक ऐड किया। अब हम क्या करेंगे, हाई फ्लेम पे कटहल को सिर्फ एक विसल आने तक के लिए पकाएंगे। और इधर मैंने दो घंटे पहले ही वन बाय थर्ड कप के करीब ये चावल और वन बाय फोर कप के करीब मैंने यहाँ पर चना दाल लिया था, जिसे कि मैंने भीगने के लिए रख दिया था। तो ये अच्छे से यहाँ पर भीग गई है। तो हम क्या करेंगे ना, ये दोनों दाल और चावल को मिक्सर के जार में ट्रांसफ़र कर देंगे। तो कोई सा भी चावल का आप यहाँ पर इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन जो वाइट वाले चावल होते हैं ना वो जल्दी से भीग जाते हैं। तो हम क्या करेंगे, इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे और इसे पीस करके तैयार करेंगे। अगर ये हल्की सी दरदरी भी हुई ना तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, हल्की फुल्की दरदरी चलेगी, आपको बहुत ज़्यादा एकदम से फाइन पेस्ट नहीं बनाना है। तो यहाँ पर ये पिस गई है, तो मैं इसे निकाल करके साइड में रख रही हूँ। और इधर कटहल में एक विसल आ गए थे, तो मैंने यहाँ पर इसका फ्लेम ऑफ करके यहाँ पर कुकर का ढक्कन खोल लिया है। और आप देख सकते हैं कटहल हमारी मतलब सेवेंटी टू एट्टी परसेंट ही कुक हुई है, एकदम हंड्रेड परसेंट आपको कुक नहीं करना है, मतलब एकदम से सॉफ्ट नहीं करना है यहाँ पर। और तुरंत ही हम क्या करेंगे, इसका पानी छान करके अलग कर लेंगे और इसे हल्का सा ठंडा होने देंगे। इधर मैं दूसरे साइड चावल बना रही हूँ, क्योंकि ये जो कटहल की सब्ज़ी है ना चावल के साथ बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है। वैसे आप इन्हें रोटी के साथ भी खा सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने खलबट्टा ले लिया है अपना, उसमें मैं पाँच छः कलियाँ लहसुन की ऐड कर रही हूँ, साथ ही एक छोटा सा टुकड़ा अदरक का और तीन हरी मिर्ची ऐड की है मैंने। आपको जिस अकॉर्डिंग तीखापन पसंद हो आप उस अकॉर्डिंग इसमें मिर्च ऐड कर सकते हैं। वैसे ये हल्की सी तीखी रहती है ना तो बहुत ही अच्छी लगती है खाने में। तो मैंने यहाँ पर इसे दरदरा कूट लिया है अदरक मिर्च लहसुन को। आप चाहें तो मिक्सर में भी एक बार यहाँ पर इसे चला सकते हैं।
और ये जो सब्ज़ी है ना, बहुत ही क्रिस्पी बन कर के तैयार होती है, नॉर्मल सब्ज़ी की तरह नहीं है, मतलब ये सूखी सब्ज़ी होती है और एकदम कुरकुरी क्रिस्पी बनती है। जो हमने चावल और दाल वाला पेस्ट बनाया था ना, उसे हम यहाँ पर कटहल में ऐड कर देंगे। इसी से जो मतलब कटहल का टेस्ट है ना, बहुत ही बढ़िया आता है। साथ ही अब इसमें कुछ मसाले ऐड करेंगे। तो मैंने यहाँ पर हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर, जीरा पाउडर, लाल मिर्ची पाउडर, गरम मसाला, नमक और जो अदरक मिर्च लहसुन हमने कूटा था ना, वो भी मैंने इसमें ऐड कर दिया है। अब हम क्या करेंगे, सारी चीज़ों को यहाँ पर मिक्स करेंगे कटहल में। तो आप आराम से धीरे धीरे करके मिक्स करें। आप चाहें तो यहाँ पर चम्मच से भी कर सकते हैं, लेकिन ये हाथों से ही अच्छे से मिक्स होता है। आप देख सकते हैं कैसे ये कटहल में चारों साइड अच्छे से कोट हो गई है और आपको यहाँ पर कटहल के सारे पीसेस इस तरह से अलग-अलग दिखाई पड़ेंगे। और अगर अलग-अलग ना भी होना तो जब हम इसे भूनेंगे ना धीरे-धीरे तो एकदम अलग-अलग हो जाएंगी। तेल ऐड किया मैंने दो चम्मच के करीब। कढ़ाई में तेल अच्छा गर्म हो गया तो मैंने इसमें एक छोटा चम्मच जीरा ऐड करी है और जो कटहल को हमने कोट करके रखा था ना चावल में, वो हमने इसमें ऐड कर दिया है। फ्लेम को यहाँ पर मीडियम टू लो रख के आपको कटहल को भुनना है। जैसे जैसे ये भुनेंगे ना, सारे कटहल के जो पीसेस हैं ना, वो अलग-अलग होते जाएंगे और क्रिस्प होते जाएंगे। इसे भुनने में थोड़ा सा टाइम लगता है, लेकिन जो टेस्ट आता है ना, मैं आपको बता ही नहीं सकती। अगर आपको भी मेरी तरह कटहल पसंद है ना, तो आप ये रेसिपी एक बार ट्राई करके देखिएगा, आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगा, मतलब आप फ़ैन हो जाएंगे। और जो लोग इस तरह से कटहल बनाते हैं ना, वो भी मुझे बताइएगा कि आपने इस तरह से कटहल की सब्ज़ी कभी खाई है या नहीं। यहाँ पर देखिए, इसे भूनते हुए सात आठ मिनट हो चुके हैं, इसे थोड़ा सा और भूनेंगे। और इधर मैं बना रही हूँ एकदम चटपटी तीखी सी कच्चे आम की चटनी, तो ये भी ट्राई कीजिए। अगेन ये भी बहुत सिंपल सी चटनी है, बट बहुत टेस्टी लगती है खाने में। वैसे जनरली इसे सिलवट्टे में पीसा जाता है तो और भी इसका टेस्ट बढ़िया आता है, लेकिन कोई नहीं, मिक्सर में भी ये अच्छी लगती है खाने में। तो मैंने यहाँ पर एक आम ऐड किया, ये खट्टी है थोड़ी सी, सात आठ पुदीने के पत्ते, दो सूखी लाल मिर्च ऐड करी है, साथ ही नमक और चीनी ऐड करेंगे। बहुत सिंपल सी है, बहुत ज़्यादा इंग्रेडिएंट वगैरह नहीं डलते हैं, फिर भी बहुत स्वादिष्ट लगती है खाने में। और इसे ना बिल्कुल भी फाइन नहीं करना है, हल्का सा दरदरा ही पीसना है आपको, तभी इसका टेस्ट बहुत ही बढ़िया आता है। तो ये सिंपल वाली आम की जो चटनी है ना, ये बन करके बिल्कुल तैयार हो गई है। तो आप इसे सर्व कर सकते हैं रोटी के साथ, पराठे के साथ, आपको बहुत पसंद आएगा। और साथ ही देखिए इधर जो कटहल है ना, उसे भूनते हुए मुझे बारह से तेरह मिनट लगे हैं और ये सारे कटहल के पीसेस जो हैं एकदम अलग-अलग हो गए हैं और एकदम क्रिस्पी हो गए हैं। आपको देख करके ही यहाँ पर इसे मालूम चल रहा होगा कि कटहल हमारी कितनी ज़्यादा स्वादिष्ट बन करके तैयार हुई है। आप एक बार इस रेसिपी को ट्राई ज़रूर से कीजिएगा, आपको बहुत पसंद आएगा। और आज की वीडियो अच्छी लगी हो ना तो आप इसे लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। Bye bye.